नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका pk Hindi Gyan book channel में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि wapkiz site का परफेक्ट SEO कैसे करते हैं, जिसमें पहला होगा रोबोट टेक्स्ट ऐड करना, सेकंड जो मैं आपको बताऊंगा वो है साइट मैप लगाना, और थर्ड मैं आपको बताऊंगा कि मेटा हेड टैग कोड कैसे लगाते हैं। तो अगर आप भी अपनी wapkiz site का परफेक्ट SEO करना चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जो आप वीडियो के नीचे अंगूठे का आइकन देख रहे हैं, इस पर क्लिक करके वीडियो को लाइक कर दीजिए, और ये जो रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे ही आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको मिल जाएगा एक घंटे का आइकन, इस पर भी क्लिक कर दीजिए। इसके बाद ऑप्शंस पर क्लिक करके ओके कर दीजिए। इससे आपको क्या फ़ायदा होगा कि जब भी मैं इसी तरह की इंटरेस्टिंग टेक्नोलॉजी वीडियो इस चैनल पर अपलोड करूँगा तो उन सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों सबसे पहले आप जो है wapkiz.com पर लॉगिन कर लीजिए और पैनल मोड पर क्लिक कर लीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पर व्यू मोड पर क्लिक कर लेना है। तो मेरी वेबसाइट जो है कुछ इस तरह से दिखाई दे रही, तो आपको करना क्या है, सिंपली पैनल पर क्लिक कर लेना है। इसके बाद स्क्रॉल करके नीचे आना है, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जो है robot.txt, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। इसके बाद एक न्यू टैब ले लेना है आपको, और यहाँ पर सर्च बार में ऊपर आपको टाइप करना है robot.txt generate, इस तरह से आपको टाइप कर देना है। तो यहाँ पर बहुत से ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे, मैं इस वाले पर क्लिक कर लेता हूँ यहाँ पर। इसके बाद यहाँ पर आपको जो है ये जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है इस पर आपको अलाउ कर देना है। यहाँ पर ये डिफ़ॉल्ट यही रहता है यहाँ पर, और यहाँ पर ये जो डिफ़ॉल्ट है इसे ऐसे ही रखना है, और यहाँ पर आपको अपने साइट का जो है URL यहाँ पर टाइप कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर टाइप कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने टाइप किया है http double dot इस तरह से और डबल स्लैश pkhindigyanbook.ml, और इसके सॉरी दोस्तों .ga है, मैं यहाँ पर GA कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर स्लैश लगा करके और GA और स्लैश लगाने के बाद यहाँ पर आपको साइट मैप robot.xml इतना टाइप कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है स्क्रॉल करके और यहाँ पर ये जो है क्रिएट रोबोट टेक्स्ट.txt इस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर जो है ओके पर क्लिक कर देना है। तो हमारा जो है इस तरह से रोबोट टेक्स्ट जो है जनरेट हो गया। तो इसे आपको ऑल सिलेक्ट कर लेना है, यहाँ से कुछ भी छोड़ना नहीं है। इसके बाद ला करके आपको इसी वाले बॉक्स में जो है इस बॉक्स में पेस्ट कर देना है। इसे यहाँ से डिलीट कर देना है और यहाँ पर ला करके पेस्ट कर देना है। फिर आपको सिंपली यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं robot.txt successfully saved. तो ये हमारा जो पहला काम है ये यहाँ पर हो गया है। अब हमें करना क्या होगा, जो है इसे बैक कर लेना है इस वाले पेज को और फिर यहाँ पर आपको टाइप कर sitemap.xml और फिर सर्च कर लेना है। तो यहाँ पर जो फर्स्ट वाली साइट आ रही है यहाँ पर XML site map generator create your Google site map online, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। और फिर यहाँ पर आपको जो है ऊपर यहाँ पर आपको अपने वेबसाइट का जो है नाम यहाँ पर टाइप कर देना है। इस तरह से जो है पूरा URL जो है ला करके यहाँ पर लगा देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको करना क्या है, जो ये सेकेंड वाला ऑप्शन है मोर ऑप्शंस, इस पर क्लिक कर लेना है। और यहाँ से ये जो लिखा हुआ है स्पाइस हाई, इस पर आपको यहाँ पर क्लिक करके अलाउस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद ओके कर देना है और फिर यहाँ से मोर ऑप्शंस पर क्लिक करके इसे मिनिमाइज कर देना है और स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। तो इसमें थोड़ा टाइम लगेगा और ये जो साइट मैप है यहाँ पर जनरेट हो जाएगा। तो थोड़ा वेट कर लेते हैं दोस्तों। देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर कंप्लीटेड ऊपर यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो अब आपको करना क्या है, व्यू साइट मैप पर क्लिक करके यहाँ से आप देख सकते हैं साइट मैप डाउनलोड कर सकते हैं इस तरह से। तो मैं इसे यहाँ से क्लोज कर देता हूँ इस तरह से। इसके बाद आपको आना है यहाँ पर जो है गूगल वेब मास्टर टूल्स में और यहाँ पर आपको अपनी साइट सिलेक्ट कर लेना है और क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर साइट मैप सबसे पहले यहाँ पर लगाना है। तो इसके लिए आप यहाँ पर आपको मैं सरल जो है प्रोसेस जो है बता देता हूँ। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर जो ये वाला ऑप्शन है साइट मैप, यहाँ पर आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ पर आ जाएंगे इस पेज पर। तो यहाँ जो रेड कलर में आपको दिखाई दे रहा है ऐड टेक्स्ट साइट मैप, इस पर आपको क्लिक कर लेना है।
तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये वाला बॉक्स ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको टाइप करना है साइट मैप, यहाँ पर स्लैश लगा लेना है आपको। इसके बाद साइट मैप .xml और यहाँ पर जो है टेस्ट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर व्यू टेक्स्ट रिजल्ट इस वाले पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख लें कि यहाँ पर एरर तो नहीं है। तो यहाँ पर कोई भी एरर नहीं है। तो मैं यहाँ से इसे क्लोज कर देता हूँ और इसके बाद दोबारा से मैं यहाँ पर वही साइट मैप जो है ऐड कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैं तो दोबारा से हमें देना है और .xml कर देना है। इसके बाद सबमिट पर क्लिक कर देना है सिंपली आपको, और यहाँ पर रिफ्रेश पर क्लिक कर देना है, रिफ्रेश the page. तो यहाँ पर रिफ्रेश हो जाएगा। देखते हैं यहाँ पर देख सकते हैं हमारे दो जो है साइड मैप यहाँ पर जनरेट हो गए हैं, जो है ऐड कर दिया है। यहाँ पर एक है वेब और एक है मोबाइल, दोनों यहाँ पर हमने जो है ऐड कर दिए हैं। तो अब चलिए मैं इसे भी क्लोज कर देता हूँ यहाँ से। इसके बाद फिर से हम वापस अपनी वेबसाइट में आ गए। यहाँ पर अब आपको करना क्या है, यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिलेगा मेटा हेडर का, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। पैनल मोड में आपको ये मिलेगा। इसके बाद यहाँ पर जो है ये पूरा जो कोडिंग है इसे डिलीट नहीं करना है, थोड़ा स्पेस दे करके, और एक कोड मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, उसे आप डाउनलोड कर लीजिए। तो चलिए मैं आपको कोड दिखा देता हूँ, वो ये वाला है दोस्तों, हेड मेटा टैग कोड। तो ये वाला आप डाउनलोड कर लीजिए। तो चलिए मैं यहाँ से आपको डाउनलोड करके ऑल सिलेक्ट करके कॉपी कर लेना है। तो चलिए मैं ऑल सिलेक्ट करके कॉपी कर लेता हूँ। इसके बाद ला करके आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। अब यहाँ पर आपको चेंज क्या करना है, यहाँ पर जो है मेटा नाम डिस्क्रिप्शन, यहाँ पर अपना जो है अपने साइट का आप डिस्क्रिप्शन यहाँ टाइप कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर जो है टैग, यहाँ पर आप टैग लगा सकते हैं, जो भी आपके वेबसाइट से रिलेटेड टैग हैं वो यहाँ पर लगा सकते हैं। इसके बाद जहाँ जहाँ आपको ये दिखे जो है pk hindi gyan book, वहाँ वहाँ आप अपने वेबसाइट का जो है नाम टाइप कर दें। इस तरह से यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर कई जगह जो है pk hindi gyan book लिखा हुआ है, इसे आप रिमूव करके अपनी वेबसाइट का नाम यहाँ पर टाइप कर दें। ये देख सकते हैं नीचे भी यहाँ पर 3-4 जगह आपको मिलेगा। ये 25-26 कोड हैं पूरे, आपको पूरे सिलेक्ट करके ऑल कॉपी कर लेना है। इसके बाद सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पर एडिट मेटा टैग पर क्लिक कर देना है। तो ये हमारा जो है मेटा टैग यहाँ पर लग चुका है। ये 2-3 दिन में अपडेट हो जाएगा।
तो इस तरह से दोस्तों आप अपनी वापकीज साइट को बहुत ही आसानी से जो है परफेक्ट सेव कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी pk hindi gyan book channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी के आइकन को भी दबा दीजिए ताकि हमारे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो अभी के लिए इतना ही, जल्द ही हाजिर होंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।